दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। हेल्दी और लंबा जीवन जीने का सबसे बेहतर तरीका यह है कि आप हेल्दी न्यूट्रिएंट से भरपूर चीजों को अपने खाने में शामिल करें। डॉक्टर और न्यूट्रिशनिस्ट मानते हैं कि हेल्दी चीजों के सेवन करने से आधी से ज्यादा हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम वैसे ही खत्म हो सकती है। आपके खाने की थाली में वे सभी चीजें शामिल होनी चाहिए जिनमें विटामिन्स, प्रोटीन, कैल्शियम और आयरन जैसे सभी पोषक तत्व पाए जाते हैं। दोस्तों, नॉनवेज के शौकीन आमतौर पर रेड मीट, चिकन और फिश का सेवन करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन तीनों चीजों में से सबसे अधिक मात्रा में प्रोटीन किसमें होती है? दोस्तों, बॉडी ग्रोथ, मेंटेनेंस और रिपेयर के लिए प्रोटीन की आवश्यकता होती है। प्रोटीन बॉडी के सेल्स और टिश्यू को रिपेयर करने में मदद करता है। केवल इतना ही नहीं, बल्कि डाइजेशन और मसल्स, स्किन और बोन के फॉर्मेशन के लिए भी यह आवश्यक है। मीट प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स है। साथ ही यह अन्य आवश्यक न्यूट्रिएंट जैसे कि आयरन, जिंक और विटामिन बी ट्वेल्व जैसे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स की कमी को भी पूर्ति करता है। ज्यादातर मीट में 15 से 35% तक प्रोटीन होते हैं। इसकी मात्रा मीट में प्रेजेंस वाटर और फैट पर भी डिपेंड करती है। वहीं प्रोटीन की मात्रा मीट पकाने के तरीके से भी अफेक्टेड होती है। इसलिए बॉडी के लिए सही तरह के प्रोटीन की जानकारी होना इंपॉर्टेंट है। चिकन और मछली लीन प्रोटीन है, जिसका मतलब है कि उनमें रेड मीट की तुलना में फैट की मात्रा कम होती है। अलग-अलग प्रकार के मीट के रूप में प्रोटीन के डिफरेंट ऑप्शन अवेलेबल होने से दिमाग में यह सवाल आना नेचुरल है कि हमारे लिए प्रोटीन का सबसे अच्छा सोर्स क्या है। तो चलिए आज के वीडियो में हम ये जानते हैं कि प्रोटीन के मामले में चिकन, मीट और फिश में सबसे बेहतर कौन है। दोस्तों, रेड मीट में high biological value वाला प्रोटीन होता है, जिसमें adult के लिए आवश्यक आठ और बच्चों के लिए आवश्यक नौ essential amino acids होते हैं। 100 ग्राम रेड मीट में average 20 से 24 ग्राम प्रोटीन होता है और इसलिए इसे प्रोटीन का हाई सोर्स माना जा सकता है। रेड मीट माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के सेवन में महत्वपूर्ण योगदान प्रदान करता है। यह बॉडी के फैट को कम करने में मदद कर सकता है क्योंकि इसमें सफिशिएंट अमाउंट में स्टीयरिक एसिड होता है, जो शरीर के फैट को कम करने के लिए संकेत देता है। Mutton रेड मीट के कैटेगरी में आता है। मटन आयरन और जिंक से भरपूर होता है। यही एक कारण है कि आयरन की कमी वाले लोगों को रेड मीट, खासकर मटन खाने की सलाह दी जाती है। दुनिया भर में मटन कई प्रकार है। इन्हें बनाने और खाने का तरीका भी हर जगह अलग-अलग है, पर किसी को भी ज्यादा मात्रा में इसके सेवन से बचना चाहिए और बच्चों के लिए भी खासतौर पर इसका ध्यान रखना चाहिए। ऐसा इसलिए है क्योंकि इसमें सैचुरेटेड फैट की मात्रा काफी ज्यादा होती है, जो लंबे समय तक लेने से हेल्थ के लिए खतरा पैदा कर सकती है। साथ ही इसे ज्यादा खाने से बच्चे मोटापा और डायबिटीज का शिकार हो सकते हैं, इसलिए बच्चों को ये ज्यादा मात्रा में खाने से बचना चाहिए। आप अगर खाना चाहते हैं तो हफ्ते में दो से तीन बार इसका सेवन कर सकते हैं। ये हेल्दी तो है, लेकिन इसकी लिमिटेशन जरूरी है। इसमें फैट अधिक होने से कैलोरी भी काफी अधिक होती है, जो कि आपको नुकसान पहुंचा सकती है। पर अगर बात हम बकरे के मीट की करें तो ये बाकी रेड मीट की तुलना में अपेक्षाकृत लीन प्रोटीन है और न्यूट्रिएंट से भरपूर मीट है। यह potassium, iron, magnesium, selenium, vitamin B twelve और ओमेगा थ्री फैटी एसिड का भी एक अच्छा सोर्स है, जो बच्चों के डेवलपमेंट में हेल्प कर सकता है। दोस्तों, हमारा बॉडी रेड मीट का 74% और व्हाइट मीट का 80% प्रोटीन एब्जॉर्ब कर सकता है, इसलिए आप रेड मीट की अपेक्षा व्हाइट मीट के सेवन को प्रेफरेंस दें। यदि आप प्रोटीन इंटेक बढ़ाने के लिए रेड मीट खाते हैं तो भी व्हाइट मीट को ही चूज करें।
दोस्तों, अगर बात चिकन की करें तो यह भी high quality के प्रोटीन का एक अच्छा सोर्स है और इसमें बहुत अधिक फैट नहीं होता है। 100 ग्राम चिकन में लगभग 24 से 30 ग्राम प्रोटीन होता है। चिकन प्रोटीन जहां बच्चों के ब्रेन को हेल्दी रखता है और उनके मूड को बेहतर बनाता है, वहीं vitamin बी 6, बी 12 और जिंक उनके इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। यह सेलेनियम का भी एक अच्छा सोर्स है जो आपके थायराइड हार्मोन और मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करने में मदद करता है। बच्चे को चिकन खिलाने का एक फायदा यह भी है कि यह वजन को बैलेंस करने में मदद कर सकता है। चिकन फास्फोरस से भी भरपूर होता है। आपके दांत और हड्डियों के स्वास्थ्य के साथ साथ आपके liver, kidney, central nervous system के कामकाज को भी बेहतर बनाता है। चिकन को अगर तले हुए या ज़्यादा तेल में पकाया जाए तो यह हमारे शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। इसलिए चिकन से बेहतर न्यूट्रिएंट्स पाने के लिए इसे उबाल कर खाना एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। इसके अलावा रोज चिकन खाने से आपके बॉडी में एक्सेस प्रोटीन फैट के रूप में स्टोर होने लगता है। इसका मतलब है कि आपका वेट बढ़ता है और ब्लड में लिपिड का लेवल भी बढ़ जाता है, तो डेली चिकन खाने से बचें। दोस्तों, अगर मछली की बात करें तो यह प्रोटीन से भरपूर है, जो कि बच्चों की हाइट बढ़ाने के साथ साथ उनकी बाकी बॉडी के डेवलपमेंट में मदद कर सकता है। यह न्यूट्रिएंट से भरा होता है, जो शरीर के डेवलपमेंट और मेंटेनेंस के लिए आवश्यक होता है। 100 ग्राम फिश में लगभग 17 से 24 ग्राम प्रोटीन होता है। बच्चों के लिए मछली खाने के कई फायदे हैं, जैसे कि मछली में ओमेगा थ्री फैटी एसिड और डीएचए प्रोटीन होता है, जो कि बच्चों के आंखों और ब्रेन के डेवलपमेंट में मदद कर सकता है। मछली आपके ट्राइग्लिसराइड लेवल को भी कंट्रोल करती है और विटामिन डी का लेवल भी बढ़ाती है। इसके साथ ही मछली में प्रोटीन की एक अच्छी अमाउंट होती है, जो मसल्स ग्रोथ के साथ साथ वेट कंट्रोल करने में भी सहायक है। यह दुबला शरीर को ताकतवर बनाने, मसल्स बिल्ड करने और एनर्जी लेवल को मेंटेन करने में भी मदद कर सकता है। फिश ब्रेन में न्यूरॉन्स को भी हेल्दी रखता है, साथ ही ये इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करने यानी कि समझने की शक्ति को तेज करता है। मछली मेमोरी बढ़ाने में भी मददगार है। मछली खाने वाले में मूड स्विंग्स होने की संभावना कम होती है। इसके साथ ही मछली में मौजूद omega three fatty acid depression से बचाव में मददगार है। Omega three fatty acids high blood pressure के जोखिम को कम करके हार्ट को हेल्दी रखता है। अगर डॉक्टर की माने तो प्रेग्नेंट लेडी को उन मछली का सेवन नहीं करना चाहिए जिसमें बहुत ज्यादा मरकरी और आर्सेनिक हो, जैसे कि sword fish, shark, tile fish, बांगरा, फ्रोजन टूना और ब्लू फिश। इसके अलावा मछली खाने के बाद दूध पीने से बॉडी के ऊपर सफेद दाग होने का खतरा रहता है, इसलिए दूध और मछली का सेवन एक साथ नहीं करना चाहिए। इससे डाइजेशन रिलेटेड डिजीज भी हो सकती है। तो दोस्तों, बच्चों के लिए चिकन, मटन और मछली की तुलना करें तो सबसे ज्यादा मछली खाने के फायदे हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि बच्चों के मानसिक और शारीरिक दोनों के विकास के लिहाज से काफी बेहतर विकल्प है। अगर बच्चों के मानसिक विकास के लिए मछली के फायदे की बात करें तो मछली बच्चों के कॉन्सेंट्रेशन लेवल में सुधार लाती है। इसके अलावा ये बच्चों में स्लीप को इनकरेज करती है, क्योंकि मछली में ट्रिप्टोफान नाम का एक अमीनो एसिड होता है जो कि नींद को बेहतर बनाने में मदद कर सकता है। अब बात अगर बच्चों के शारीरिक विकास की करें तो मछली बोन डेंसिटी और स्ट्रेंथ में सुधार लाता है। इसमें कैल्सीटोनिन होता है जो बोन के डेंसिटी और स्ट्रेंथ में सुधार करके बोन को हेल्दी बनाए रखता है।
लेकिन दोस्तों, इस बात से बिल्कुल भी इनकार नहीं किया जा सकता कि अक्सर एनिमल प्रोटीन जैसे कि मीट, Fish और चिकन एंटीबायोटिक्स, आर्टिफिशियल हार्मोन और केमिकल से कंटामिनेटेड होते हैं, जो लंबे समय में ह्यूमन हेल्थ पर सीरियस इफेक्ट डालते हैं। एनिमल बेस्ड फूड में मिलावट हेल्थ रिस्क का एक कारण बन सकता है। मछली और पोल्ट्री फार्म अक्सर बेहतर दिखने वाले स्टॉक को बढ़ाने के लिए हार्मोन और एंटीबायोटिक इंजेक्शन का उपयोग करते हैं। इन एडिटिव वाले मीट को खाने से सीरियस हेल्थ इशू हो सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। दोस्तों, ऐसे ही इंफॉर्मेटिव और नॉलेजेबल वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।